हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है। और आज हम लोग जो सीबीएसई बोर्ड की एलेवेंथ की अर्थात ग्यारहवीं की samajshastra की बुक है उसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और उस बुक का नाम आप सभी को पता है samajshastra एवं समाज है। और इसका ऑलरेडी हम लोग एक चैप्टर जो है वो डिस्कस कर चुके हैं। आज हम लोग चैप्टर टू डिस्कस करने वाले हैं। तो जो चैप्टर टू है उसकी जो हेडिंग है वो है samajshastra में प्रयुक्त शब्दावली, संकल्पनाएं और उनका प्रयोग कैसे होता है या हम किस प्रकार से उनका प्रयोग करते हैं, क्यों करते हैं। तो इन सारे जो फैक्ट्स हैं कि आखिर में जो samajshastra में प्रयुक्त होती है शब्दावली, स्पेसिफिक टर्म्स हैं जैसे कि सामाजिक स्तरीकरण है, सामाजिक समूह है, प्रतिमान है, मूल्य है, तो इन सभी का आखिर में अर्थ क्या होता है। हर किसी का अपना एक अर्थ होता है, एक स्पेसिफिक मीनिंग होती है। तो ये शब्दावली यूज जो करते हैं, संकल्पनाएं जो दी गई हैं, कौन-कौन से कॉन्सेप्ट दिए गए हैं और उनका किस प्रकार से हम samajshastra में प्रयोग करते हैं, इन्हीं के बारे में एलेवेंथ की बुक में जो ये चैप्टर है इसमें ब्रीफली डिस्कस किया गया है। आप सभी को पता है कि जैसे जैसे स्टैंडर्ड जो बढ़ता जाता है, जैसे कि एलेवेंथ में सेम टॉपिक को बहुत ही ब्रीफली डिस्कस किया गया रहेगा, बहुत ही सिंपल तरीके से। वहीं पे जो ट्वेल्थ होगा, फिर जो ग्रेजुएशन के कंटेंट होते हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन के कंटेंट होते हैं, तो और ज़्यादा उसको इलोबरेट किया जाता है और ज़्यादा डिटेल में सेम हम टॉपिक पे समझते हैं। तो यहाँ पे हम लोग आज का लेक्चर जो है ये पीटर बर्जर का एक कथन है जो कि शब्दावली से संबंधित है और ये उस बुक में दिया गया है, तो इसी से हम लोग प्रारंभ करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग समझ सकते हैं, इन्होंने कहा है कि किसी विषय के लिए, जैसे कि नाभिकीय भौतिकी हम ले लेते हैं, न्यूक्लियर फिजिक्स की बात हो रही है, जो उन पदार्थों से संबंध रखता है जिन्हें सामान्यतः लोग नहीं जानते। अर्थात ये जो न्यूक्लियर फिजिक्स की बात करें तो ये हर किसी को इसके बारे में नहीं पता होता है, तथा जिनके लिए सामान्य भाषा में कोई शब्द नहीं है। अतः यह आवश्यक है कि विषय की अपनी एक शब्दावली हो, क्योंकि जब हम बात नाभिकीय भौतिकी की कर रहे हैं तो ये भी एक शब्दावली है। और जब नाभिकीय भौतिकी की हम बात करते हैं तो ये समझ में आता है कि अच्छा, कुछ जो न्यूक्लियर से संबंधित जो भी हम फिजिक्स पढ़ते हैं उसको हम नाभिकीय भौतिकी कहते हैं। तो अगर कोई स्पेसिफिक शब्दावली नहीं होगी तो हम उसका स्पेसिफिक मीनिंग जो है वो नहीं निकाल पाएंगे। तथापि samajshastra के लिए शब्दावली और भी महत्वपूर्ण है। इन्होंने कहा कि जो samajshastra है, सोशियोलॉजी है, इसके लिए जो शब्दावली है वो और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। और क्यों होती है? क्योंकि samajshastra जो है इसमें हम समाज का अध्ययन करते हैं, मानव के व्यवहारों का अध्ययन करते हैं, तो अगर हम समाज का अध्ययन कर रहे हैं और इसी के बारे में हमें इसकी शब्दावली नहीं पता हो तो हम किसी भी स्पेसिफिक घटना को या किसी स्पेसिफिक फैक्ट्स को हम डिस्क्राइब नहीं कर पाएंगे सही तरीके से। तो इन्होंने कहा कि Samajshastra के लिए शब्दावली और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, सिर्फ इसलिए कि इसकी विषय वस्तु परिचित है, क्योंकि हम सबको पता है कि Samajshastra में हम किसका अध्ययन करते हैं, और सिर्फ इसलिए कि इसे दर्शाने के लिए शब्द भी मौजूद है। जैसे कि अगर हम बात करें तो जैसे आ, सामाजिक नियंत्रण होता है, परिवार होता है, धर्म है, आ, प्रथाएं हैं, इस सबको हम लोग अपने नॉर्मल डेली के यूज़ में प्रयोग करते हैं। डेली डेली का जो हम जो रूटीन रहता है इसमें हम इसको यूज करते हैं। तो हम जानते तो हैं इसे, हमें पता है कि हाँ जो सामाजिक स्तरीकरण है या सामाजिक नियंत्रण है, हम कहते हैं कि हमें एक सामा अच्छे सामाजिक नियंत्रण की ज़रूरत है सोसाइटी के लिए, लेकिन उसका एग्जैक्टली मीनिंग क्या निकलता है वो हम नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि ये आम बोलचाल की भाषा में हम ये बोलते हैं। तो ये हमें एक स्पेसिफिक इसके लिए शब्दावली का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ऐसा पीटर बर्जर कहते हैं। हम अपने आसपास की सामाजिक संस्थाओं से इतनी अच्छी तरह परिचित हैं कि हम उन्हें स्पष्ट और बारीकी से नहीं देख सकते हैं। तो इसके लिए इन्होंने कहा क्योंकि हम किसी भी, जैसे कि हम मूल्य की बात करते हैं, परंपरा, प्रथाएं, संस्कृति, सभ्यता, सबको एक दूसरे के रेफरेंस में यूज करते रहते हैं, हम उसको डिफ्रेंशिएट नहीं करते हैं आम बोलचाल की भाषा में यदि बोलें तो। तो इसलिए इन्होंने कहा कि चूँकि हम जो हमारे आसपास की जो भी सामाजिक संस्थाएं होती हैं उनसे हम इतनी अच्छी तरीके से परिचित होते हैं कि हम उन्हें स्पष्ट और बारीकी रूप से नहीं देख पाते हैं। उन्हें बहुत ही एक जो माइनर डिफरेंस दिखता है अगर दो संस्थाओं में तो उसको हम नहीं आइडेंटिफाई कर पाते हैं। इसलिए Samajshastra में शब्दावली का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। सेम कंटेंट को हम लोग इंग्लिश में देख लेते हैं। For a discipline such as say nuclear physics that deals with matters unknown to most people and for which no word exists in common speech, it seems obvious that a discipline must develop a termino- terminology. However, terminology is possibly even more important for sociology just because a subject matter is familiar and just because words do exist to deno- uh, denote it. We are so well acquainted with the social institutions that surround us that we cannot see them clearly and precisely. तो ये कोट जो है वो पीटर बर्जर का है, जो कि एलेवेंथ के बुक में दिया गया है, तो मैंने यहाँ पे मेंशन किया। और यहाँ से अब हम लोग ये समझेंगे कि जब बात हो रही है शब्दावली की, तो इतना तो हम लोगों को क्लियर हो चुका है कि हाँ शब्दावली क्यों ज़रूरी है, क्योंकि Samajshastra जो है ये आप सभी को पता है कि समाज का अध्ययन है, मानव के व्यवहारों का अध्ययन है, हम आपस में कैसे एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं, एक मीनिंगफुल इंटरेक्शन जो है उसका अध्ययन है। तो अलग अलग तरीके से विचारकों ने अपनी अपनी खुद की थ्योरी दी है। तो ये हम तो समझ लिए कि हमें एक टर्मिनोलॉजी जो है या हमें एक जो शब्दावली है वो हमें पता होना चाहिए। वहीं पे अगर बात हम कॉन्सेप्ट की करें तो जैसा कि आप सभी को पता है कि Samajshastra जो है वो जब हम इसकी हिस्ट्री को देखेंगे तो ऐसा नहीं कहेंगे कि Samajshastra आज की उत्पत्ति है, बल्कि हम ऐसा मानते हैं कि भले Samajshastra एक नया विषय है, लेकिन जैसा कि वीर स्ट्रीट ने कहा है कि Samajshastra एक नवीन सब्जेक्ट है, एक नया विषय है, लेकिन इसका अतीत जो है वो काफ़ी पुराना है। तो ऐसा माना जाता है कि जब से मानव की सभ्यता आई, जब से लोग एक ग्रुप्स बना के रहने लगे, तब से ही एक हमें समाज के रूप में एक लोगों का ग्रुप दिखने लगा और वहाँ से ही ये प्रोसेस जो था वो स्टार्ट हो गया था। लेकिन Samajshastra के रूप में, विषय के रूप में ये काफ़ी लेट से आया है। तो अगर हम बात करें Samajshastra के अध्ययन की तो आप लोग ये देखेंगे कि जो अलग अलग थिंकर्स हैं उन्होंने सोसाइटी आखिर में स्टार्टिंग से, स्टार्टिंग पॉइंट से और आज की जो मॉडर्न सोसाइटी है वहाँ तक कैसे पहुँची, इसके लिए जो अलग अलग थिंकर्स हैं उनका पर्सपेक्टिव भी अलग अलग है। अब जैसे हम बात करें कार्ल मार्क्स की, तो कार्ल मार्क्स आप सभी को पता है कि ये कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी से आते हैं। इन्होंने कभी भी जो समाज है उसको उन्होंने वर्ग संघर्ष के रूप में ही देखा। उन्होंने देखा कि समाज में जो है कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा पाई जाती है और ये जो कॉन्फ्लिक्ट है एक शोषण के रूप में दिखाई देता है और इस तरीके से दो वर्ग जो है वो आपस में हमेशा संघर्षरत हो रहते हैं। वहीं पे अगर हम बात करें एमिल दुर्खाइम की, तो एमिल दुर्खाइम को आप लोग देखेंगे तो सामूहिक प्रतिनिधानों की बात करते हैं, कलेक्टिव कॉन्शियसनेस की बात करते हैं। तो इस तरीके की दुर्खाइम की थ्योरी जो है वो कार्ल मार्क्स से बिल्कुल अलग हो जाती है। वहीं पे अगर हम बात करें टालकट पार्सन्स की, बाद में आते हैं, अगर हम देखें द्वितीय विश्व युद्ध के बाद का जो सिनारियो हम लोगों को देखने को मिलता है और उसमें जब पार्सन्स को हम देखेंगे तो आप लोग देखेंगे कि वो ग्रैंड थ्योरी की बात करते हैं। वहीं पे मर्टन जो है मर्टन जो है वो मिडिल रेंज थ्योरी की बात करते हैं। तो अलग अलग थिंकर्स ने अलग अलग तरीके से कॉन्सेप्ट अपने दिए Samajshastra को समझने के लिए या Samajshastra के अंतर्गत हम किस तरीके से अध्ययन करें उसके लिए। तो इस तरीके से हम कॉन्सेप्ट की बात करें तो हमको अलग-अलग तरीके से दिखता है। अच्छा, हम ये भी देखते हैं कि जो हमें सोसाइटी दिखती है, ये सोसाइटी अलग-अलग ग्रुप्स में दिखती है। हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि सोसाइटी का हम ओवरऑल मीनिंग आखिर में क्या निकालें, तो हम देखेंगे कि सोसाइटी के अंदर हमको बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस भी देखने को मिलेंगे, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस देखने को मिलेंगे। तो अलग-अलग तरीके से हम इनको देखते हैं। हम देखते हैं इसमें परिवार होता है, धर्म होता है, राजनीतिक संस्थाएं होती हैं, सांस्कृतिक संस्थाएं होती हैं, बहुत सारे डिफरेंसेस और बहुत सारे डाइवर्सिटी हमको दिखाई देती है। और इसके पीछे रीज़न जो होता है वो ये होता है कि प्रत्येक जो समाज होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाई होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा विविधता देखने को मिलती है। तो अगर हम समाज को हम देखें कि बहुत ही सिंपल तरीके से स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करें तो सबसे पहले हम देखेंगे एक सामाजिक समूह के रूप में, क्योंकि सामाजिक समूह हम किसे कहते हैं। यहाँ पे जब बात सामाजिक समूह की हो रही है तो आप लोगों को जब हम लोग ग्रेजुएशन में भी पढ़ते हैं तो आप लोग ये देखेंगे कि ऐसा हम नहीं कह सकते हैं जैसे कि मैक्स वेबर ने जो कॉन्सेप्ट दिया था इंटरप्रिटेटिव अंडरस्टैंडिंग की, कि यानी कि हम एक मीनिंगफुल कोई अंतरक्रिया कर रहे हैं तो ही हम उसे मानते हैं कि हाँ इंटरेक्शन हो रहा है, या वो एक आ, उसको हम एक्शन मान सकते हैं। तो इस तरीके सोशल एक्शन की बात अगर करें तो एक सोशल एक्शन मान सकते हैं। तो यहाँ पे हम अगर देखें कि क्या एक प्लेटफॉर्म पे जैसे बहुत सारे लोग खड़े हैं, सपोज ये एक प्लेटफॉर्म है और यहाँ पे इस एक प्लेटफॉर्म पे बहुत सारे लोग खड़े हैं, तो क्या हम उसे एक सामाजिक समूह कह सकते हैं? नहीं कह सकते हैं। या कहीं भी पब्लिकली एक बहुत बड़ी गैदरिंग हुई है, बहुत ज़्यादा भीड़ है, तो उसको हम एक सामाजिक समूह नहीं कह सकते हैं। सामाजिक समूह तब होता है जब लोग आपस में एक दूसरे के प्रति जागरूक होते हैं, एक दूसरे के प्रति उनको एक दूसरे उद्देश्य क्या है उसका वो जानते हैं, वो एक मीनिंगफुल इंटरेक्शन करते हैं, अंतर्क्रिया करते हैं, तो हम उसे सामाजिक समूह के रूप में मानते हैं। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि सामाजिक समूह में आखिर में निम्नतम स्तर पे अगर हम बोले कम से कम आखिर में कौन-कौन सी विशेषताएं होनी चाहिए, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक सामाजिक समूह में कम से कम निम्न विशेषताएं होनी चाहिए और जिसमें निरंतरता के लिए दीर्घस्थायी अंतरक्रिया होनी चाहिए। तो अंतरक्रिया जो है यानी एक दूसरे से इंटरेक्शन है, ये अस्थायी स्तर पे काफ़ी लंबे समय तक चलती रहनी चाहिए, निरंतरता होनी चाहिए इसमें। अगला स्टेप होता है कि इन अंतःक्रियाओं का स्थिर एक प्रतिमान होना चाहिए। अगला पॉइंट है कि अन्य सदस्यों के साथ एक सी पहचान बनाने वाली अपनत्व की भावना, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति समूह के प्रति और इसके नियमों, अनुष्ठानों और प्रतीकों के प्रति सचेत हों।
साझी रुचि होती है, कॉमन इंटरेस्ट पाया जाता है, सामान्य मानकों और मूल्यों को अपनाया जाता है। जो सामाजिक समूह होता है, जो एक Social Group होता है, उनके जो भी एक अपने मानक होते हैं, मूल्य होते हैं, वो एक सामान्य होते हैं यानी कॉमन होते हैं। सब लोग एक ही मूल्यों को या मानकों को अपनाते हैं और एक इसका परिभाषित अर्थात एक डेफिनेट स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है। तो ये इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक है, ऑलरेडी हम लोग डिस्कस करते हैं, बट जब ये हम लोग सीबीएसई बोर्ड की जब एलेवेंथ की बुक हम लोग डिस्कस कर रहे हैं तो इसको डिस्कस करना ज़रूरी है। और आप लोग देखेंगे कि ये हम लोग एलेवेंथ की बुक को डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन जो भी चाहे वो आप लोगों के यूजीसी नेट के पेपर हों, पीएचडी के हों, जो भी एंट्रेंस एग्जाम होते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन ज़रूर पूछ दिए जाते हैं कॉन्सेप्चुअल बेस्ड में। ओके, यहाँ पे हम लोग उसको इंग्लिश में देख लेते हैं। Social group and society. A social group can be said to had have at least the following characteristic: persistence uh, interaction to provide continuity, a stable patterns of these interactions, a sense of belonging to identify with other members, that is each individuals is conscious या जागरूक होते हैं एक दूसरे के प्रति of the group itself and its own set of rules, rituals and symbols. Shared interest होते हैं, acceptance of common norms and values और डेफिनेबल स्ट्रक्चर होता है। तो एक संरचित संरचना हमें देखने को मिलती है। ओके, यहाँ सामाजिक संरचना का अर्थ क्या है? हम लोग जब बात सामाजिक संरचना की कर रहे हैं तो सामाजिक संरचना का मीनिंग क्या निकलता है? व्यक्तियों अथवा समूह के बीच नियमित और बार-बार होने वाली अंतःक्रिया के प्रतिमानों से इसका अर्थ हम निकाल सकते हैं कि जो व्यक्ति होते हैं या समूह होते हैं उनके बीच नियमित और बार-बार होने वाली जो अंतःक्रिया होती है और इससे जो स्ट्रक्चर बनता है इसको हम सामाजिक संरचना कहते हैं। अतः एक सामाजिक समूह से तात्पर्य निरंतर अंतःक्रिया करने वाले उन व्यक्तियों से है जो एक समाज में समान रुचि, संस्कृति, मूल्यों और मानकों को बांटते हैं, आपस में साझा करते हैं। समूहों के प्रकार कौन-कौन से हो सकते हैं? तो इसमें बहुत सारे समूहों के प्रकार हैं। आज हम लोग इसके फर्स्ट जो कॉन्सेप्ट है प्राथमिक और द्वितीयक समूह, एकदम बहुत ही बेसिक अगर हम बात करें और इसको आप लोग c h cooley से कोरिलेट कर सकते हैं। तो c h cooley का ये कॉन्सेप्ट है प्राथमिक और द्वितीयक समूह का। यहाँ पे हालांकि इन्होंने सिर्फ प्राइमरी ग्रुप का कॉन्सेप्ट दिया था, लेकिन जब बात आती है प्राथमिक और द्वितीयक की, इन्होंने कहा था कि प्राइमरी ग्रुप ये होता है। तो ये मीनिंग अंडरस्टूड है कि जब प्राइमरी ग्रुप की कैरेक्टरिस्टिक ये होती है, लोग आमने सामने का संबंध रखते हैं, उनमें आपस की जो एक आत्मीयता की भावना होती है।
तो ये सारे जो इन्होंने बताया उसके अदर देन जो होता है वो द्वितीयक सामाजिक समूह में ऑटोमेटिक जो है वो आ जाता है। तो प्राथमिक समूह से तात्पर्य लोगों के एक छोटे समूह से होता है जो घनिष्ठ होते हैं। देखिए आप लोग, ये कैरेक्टरिस्टिक है, आमने सामने के संबंध अर्थात मेल मिलाप और सहयोग द्वारा जुड़े होते हैं। प्राथमिक समूह के सदस्यों में एक दूसरे से संबंधित होने की भावना होती है। परिवार, ग्राम और मित्रों के समूह जो होते हैं वो प्राथमिक समूह के उदाहरण हैं। वहीं पे अगर द्वितीयक समूह की बात करें तो ये आकार में अपेक्षाकृत बड़े होते हैं और उसमें औपचारिक और अवैयक्तिक अर्थात इम्पर्सनल संबंध पाए जाते हैं, जिसे इन सॉरी फॉर्मल रिलेशन भी हम बोलेंगे। प्राथमिक समूह व्यक्ति उन्मुख होता है, अर्थात ये हम एक दूसरे से व्यक्तियों से भावनाओं से जुड़े हुए होते हैं, जबकि द्वितीयक जो होता है समूह वो लक्ष्य उन्मुख होता है, यानी कि यहाँ पे हमारी पर्सनल फीलिंग की कोई वैल्यू नहीं होती है। यहाँ पे ये टारगेट ओरिएंटेड या गोल ओरिएंटेड होता है। जैसे कि आप आप यहाँ पे एग्जांपल में देख सकते हैं, जैसे कि विद्यालय है, सरकारी कार्यालय, अस्पताल, छात्र संघ आदि जो होते हैं वो द्वितीयक समूह के उदाहरण होते हैं। Okay, social structure here refers to pattern of regular and repetitive interaction between individuals or groups. A social group thus refers to a collection of continuously interacting persons who share common interests, culture, values and norms within a given society. Types of groups की यदि बात करते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को इंग्लिश में ये कंटेंट है। Primary and secondary social groups क्या होते हैं। The term primary group is used to refer to a small group of people connected by intimate and face to face association and cooperation. The members of primary group have a sense of belonging. Family, village and the group of friends are example of primary groups. Secondary groups are relatively large in size, maintain formal and impersonal relationships. The primary group are person oriented, whereas the secondary group are goal oriented. Schools, government offices, hospitals, students associations, etc. are examples of secondary group. तो दोस्तों ये आज हम लोग प्राइमरी और सेकेंडरी ग्रुप जो है इसके बारे में डिस्कस किया। और भी बहुत सारे ग्रुप्स हैं, जैसे कि आप सभी को पता है कि जो अंतः समूह बाह्य समूह का कॉन्सेप्ट है वो डब्ल्यू जी समनर ने दिया है, विलियम ग्राहम समनर ने, तो उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। बहुत सारे और भी जैसे संदर्भ समूह है आर के मर्टन के द्वारा दिया गया है, तो और भी छोटी छोटे बहुत सारे ग्रुप्स के फॉर्म में हम लोग देखेंगे, क्योंकि टाइप्स ऑफ ग्रुप्स की यहाँ बात हो रही है तो इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। और ये आप लोग ये बिल्कुल मत सोचिएगा कि ये तो सबको पता ही है, ये बहुत ही कॉमन जो कॉन्सेप्ट होते हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं वो हैं, और चूँकि ये सीबीएसई के पैटर्न से हैं तो ये आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट नोट्स है जो कि आप लोगों को ज़रूर इसको समझना है। आप लोग ज़रूर समझिए इसको। आप लोग चाहिए तो नोट्स बना लिया करिए। अभी आप लोगों को हिंदी और इंग्लिश दोनों में कंटेंट मिल रहा है तो आप लोग अपनी सुविधा के अनुसार अपने नोट्स खुद बना सकते हैं। तो I hope कि आज का लेक्चर जो है वो आप लोगों को इंटरेस्टिंग लगा होगा, यूज़फुल होगा। और यदि आप लोगों को मेरे पढ़ाने का तरीका पसंद आता है, मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं तो आप लोग लाइक किया करिए, कमेंट करके हमें बताया करिए, अपने दोस्तों में शेयर किया करिए। धन्यवाद।